हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते, सत श्री अकाल। क्या हाल चाल हैं आप सबके? आप सबको अस्सलाम वालेकुम। अच्छा जी, यहाँ आप देख रहे हैं मैंने एक अनार को छील के रखा है और अभी काफ़ी सारे अनार और हैं जिनको मैंने छीलना है। तो एक फ्रेंड हैं हमारे बहुत प्यारे से, जिन्होंने पूछा था कि जब आप Anar Ka Juice बनाने लगें तो वो हमें ज़रूर दिखाइएगा कि आप Anar Ka Juice कैसे बनाते हैं। तो जी उसके लिए मैंने अनार के छिलके पूरे उतार लिए हैं और ऐसे अनार को रखा है। कुछ एक दाने निकल जाते हैं जब आप छील रहे होते हैं तो उनको यहाँ डाला है। अभी थोड़ा और इसमें से ये जो इसका स्किन होती है निकालने की कोशिश करूँगी मैं कि निकल जाए। और ये मेरा छोटा सा जूसर है, तो ये जूसर यूनिट है। इसमें यहाँ से हम जो भी फ्रूट डालना है पूरा वो डाल देते हैं, तो उसका जो छिलका जो बाद में गुद्दा रह जाता है, पल्प रह जाता है, वो इस साइड में आ जाता है और जूस इस साइड निकल के आ जाता है। तो ये मैं अभी इसका यहाँ से ये ढक्कन उतारूंगी, इसके अंदर उसको अनार को डाल के और ऐसे इसको प्रेस कर दूंगी और ये चल के आ जाएगा। लेकिन इसका शोर होता है, इसलिए बनाते वक्त मैं हो सकता है ना दिखा पाऊँ या फिर मुझे म्यूट करना पड़ेगा, तो फिर मैं आपको दिखाती हूँ कि कैसे होता है। छीले हुए अनार को जब मैंने प्लेट में डाल के ऐसे तोड़ा तो इसके अंदर जो ये होते हैं, इसके स्किन होती है, उसको अलग कर लिया जाए तो बेटर है, इन केस कुछ कड़वा हो या कुछ उसका टेस्ट ख़राब हो जाए। बड़ी आसानी से हो जाता है, आप इसको ऐसे तोड़ लेते हो और ये देखें फिर ऐसे करके दाने निकल आते हैं। तो जूसर में डालते वक्त आप जूसर को ऑन करने से पहले, प्लग तो लगाया हुआ है, ऑन करने से पहले ये दाने सारे जूसर में आप डाल दें, उसके बाद उसको चलाएं, वरना वो काफ़ी उछल के ऊपर की तरफ आते हैं। तो यही इसकी ट्रिक होती है कि साथ-साथ मत डालें, पहले आप डाल दें दानों को, उसके बाद जूसर का ऊपर से जो मैंने वो राउंड वाला दिखाया आपको, तब उसको निकाल के बाहर, आ, बाद में जब बन जाए जूस तो उसको बाहर निकालें, जब बन रहा है तब नहीं। तो फ्रेंड्स, एक अनार में से इतना प्लेट भर के निकला है। अब इसका जूस निकाल के देखते हैं कि कितना जूस बनता है। अब ये देखिए, मैंने इसमें अनार डाल लिया है और ऊपर इसका कवर दे दिया है। अब मैं इसको ऑन करने लगी हूँ। तो जी एक अनार से हमारा इतना जूस निकला है। थोड़ी झाग है, झाग सेटल हो जाए तो फिर पता चलेगा। तो ये जैसे जैसे झाग इसकी सेटल हो रही है तो जूस का अमाउंट थोड़ा ज़्यादा नज़र आता है। टेस्ट करके देखा है मैंने तो बहुत ही मीठा है।
लेकिन आ, मैं सोच रही हूँ कि इसको अकेला ऐसे पीने की बजाय अगर मैं दूसरे फ्रूट्स के साथ मिक्स कर लेती हूँ ना तो वो ज़्यादा अच्छा रहेगा, ताकि सारे फ्रूट्स, किसी में आयरन है, किसी में विटामिन सी है, तो वो सारे जब मिक्स होंगे तो उनको डाइजेस्ट करना भी इजी होता है और वो बॉडी में जब एब्जॉर्ब होते हैं ना तो उनका फ़ायदा भी ज़्यादा होता है, बजाय इसके कि एक अकेला जूस पीने में। देखें, आयरन को आपको हमेशा विटामिन सी के साथ लेने से ही फ़ायदा होता है। आयरन अकेली बॉडी में एब्जॉर्ब नहीं होती है। एक तो उससे आपको कॉन्स्टिपेशन हो जाती है, तो जब आप विटामिन सी साथ लेते हो तो आपका पेट भी ठीक रहता है। इसलिए Anar Ka Juice अकेले नहीं पीना चाहिए, साथ में ऑरेंजेस वगैरह या एप्पल्स ऐसी चीज़ें ज़रूर लेनी चाहिए। और कीमोथेरेपी के दौरान आपको अपने बाउल मूवमेंट्स यानी कि आपका पेट साफ रहे ऐसी चीज़ें खानी चाहिए, वरना बहुत ज़्यादा बुरी तरह से कॉन्स्टिपेशन हो जाती है और तबीयत ख़राब होने लगती है और आपको फिर हॉस्पिटल भागना पड़ता है। तो इसलिए मैं जूसेस को सबको मिक्स करके ही बनाऊंगी। और उसके लिए मैंने यहाँ रखे हुए हैं पेयर्स और यहाँ मैंने धो के रखे हुए हैं एप्पल्स। ये दोनों फ्रूट मैंने धो लिए हुए हैं, अब इनका भी जूस निकाल के और मिक्स कर लूँगी सबको। तो जी पेयर्स को भी मैंने ऐसे चार पीसेस में काट लिया है स्किन के साथ ही, और इसको भी ये जूसर में डाल दूंगी और ऊपर से बंद करके और तब मैं इनको ऑन करूँगी। तो फ्रेंड्स देखिए कितना प्यारा, कितना अच्छे से कलर का ये जूस, इतने बड़े गिलास का, इसमें एक एप्पल, एक पेयर, सॉरी दो पेयर, एक एप्पल, एक अनार, उससे ये बड़ा गिलास जूस का भर गया है। और जो इसमें झाग थी वो मैंने छलनी से छान ली है, ये थोड़ी सी है, ये इसमें सेटल हो जाएगी। तो अब इसको मैं बैग में डाल के फ्रीज़र में रख दूंगी, ताकि जब भी, जिस दिन भी मुझे ज़रूरत होती है तो मैं निकाल के फ्रीज़र से उसको सुबह निकाल देंगे, डीफ्रॉस्ट हो जाएगा और उसको दोपहर को पी लेंगे। इसमें सोच रही हूँ कि थोड़ी सी या शुगर या गुड़ कुछ डाल के देखूँ, ताकि थोड़ा सा और मीठा हो जाए। उस वक्त टेस्ट बड्स आपके अच्छे नहीं होते हैं, तो इन केस अच्छा ना लगे टेस्ट तो थोड़ा मीठा होगा तो शायद खाया जाएगा, पिया जाएगा, I mean खाया नहीं जाएगा, पिया जाएगा। <laughs> किसी लैंग्वेज में पीने को खाना भी कहते हैं, तो कोई बात नहीं, वो है तो तभी ठीक ही है। और <clears throat> कई लोग लेमन जूस डालना लाइक करते हैं, कई सॉल्ट और ब्लैक पेपर डालना लाइक करते हैं, तो जो भी किसी को पसंद हो। अब पता नहीं उस वक्त कैसा टेस्ट मुंह का होगा और क्या चीज़ ज़्यादा ठीक लगेगी खाने में, तो या तो फीका रखें और उस वक्त खा के देखें, और जो चीज़ का मन हो फिर थोड़ा सा वो डाल के देख लें, वो भी ठीक रहेगा। Thanks आपका बहुत बहुत कि आप साथ बने रहे, और ऐसे आप जूसेस बना के नॉर्मली भी घर में ऐसे पी सकते हैं। Bye for now.